वेसाक पूरिमा दो हजार चौपिस सनातन धर्म में पूरिमा तिथी का बहुत महत है इस दिन भक्त भगवान विशुडू और चंद्रमा भगवान की पूजा करते हैं इस महिने वेसाक पूरिमा तेश मई तो हजार चौपिस को मनाई जाएगी इस सुप्तिती पर लोग कई परकार के अनुष्ठान करते हैं जिसकी वज़े से यह दिन और भी खास बन जाता है या बोध्धरम का महादपूर तहवार है इसे बुद्ध जैनती के नाम से भी जाना जाता है धानमिक रन्तों के अनुषार इस सुप्तिन पर ही गोतम बुद्ध का जनम और उन्हें ग्यान की प्राप्ति हुई थी उनके जीवन में तीन अधिक महादपूर घटनाए रही है पहला उनका जनम दूसरा ग्यान और तीसरा मोच यह सभी एक ही तिथी पर आते हैं हिंदु ध्रम के अनुषार गोतम बुद्ध भगवान विशुडू के नवे अवतार माने जाते हैं इस दिन भगवान बुद्ध के अलावा भगवान विशुडू और भगवान चंद्रदेव की पूजा की जाती है इस दिन को हिंदु और बुद्ध दोनों ध्रम के लोग इस दिन को धूम धाम से मनाते हैं बोध्रम के अनुसार वैसाग मास की पूर्मा को गोतम बुद्ध के जनम दिन के रूप में मनाया जाता है धार्मिक मानता के अनुसार इस तिथी को महतमा बुद्ध का जनम हुआ था आये जानते हैं कब है बुद्ध पूर्मा, तिथी, पूजा विधी और इश्नान दान बुद्ध पूर्मा कब है हिंदू पचांग के अनुसार 22 माई 2024 दिन बुद्धवार साम 6 बचकर 47 मिनट पर वैसाग पूर्मा तिथी की सुरुवात होगी वहीं इसका समापन अगले दिन 23 माई 2024 दिन गुरुवार साम 7 बचकर 22 मिनट पर होगा उदे दिथी को देखते हुए वैसाग पूर्मा और पुद्ध पूर्मा 23 माई 2024 को मनाई जाएगी इसनान दान का सुप मोरत वैसाग पूर्मा तिथी की सुरुवात 22 माई साम 7 बचकर 47 मिनट पर होगी इस दिन इसनान दान के लिए ब्रह्म मूरत 23 माई सुबा 4 बचकर 4 मिनट से सुबा 4 बचकर 45 मिनट तक रहेगा इस दोरान चंद रुदे का समय 24 माई को साम को 7 बचकर 12 मिनट पर है बुद्पूर्मा पूजा विधी पूर्मा तिथी पर पवित रदियों में शनान का विशेश महत माना गया है बुद्पूर्मा के दिन सुबा शनान के बाद सुर्द्यों को अर्द दे और बहते पानी में तिल परवाहित करें इस दिन भगवान विशुरू की पूजा की जाती है इस दिन पीपल के प्रेच को जल अर्पित करना चाहिए इस दिन दान दच्छिना का विशेश महत है इस दिन शनान दान करना और भगवान विशुरू और भगवान बुद्ध की पूजा करना बहत लाब देगा यदि गंगा इशनान ना कर सके तो घर पर ही गंगा जल मिला कर इशनान करें जरूर करें चमतकारिक उपाए पूर्मा हर माह में एक बार आती है पूर्मा शुक, सांती, वेभाव और सम्रुद्धी का परतीक है पूर्मा का उपवास रखने से सरीर और मन पर कई सकारतमक परभाव पढ़ते हैं इस ब्रत के माध्यम से मन और सरीर को अराम करने का आउसर मिलता है पूर्मा के दिन कई परकार के अधात्मिक और धानमिक अनुष्ठान किये जाते हैं इस दिन पूजा अर्चना करने से घर में सुभता आती है, इस ब्रत के प्रभाव से चंद्रमा मजबूत होता है, यह ब्रत परम कल्यानकारी माना गया है, ऐसा माना जाता है कि इसका उपुवास रखने से जीवन के सभी पापों का नास होता है, साथ ही इस से सोभाग की प्रा कालन करते हैं, तो आए जानते हैं इस दिन किये जाने वाले कार और उपाए, नमबर एक, वैसाग पुर्मा के दिन पीपल के पेण की पूजा का विशेश महत है, इस दिन पीपल को जल चढ़ाने से पित्र दोस्त से मुक्ति मिल जाती है, नमबर दो, वैसाग पुर्मा के इस दिन साम के समय पीपल के पेण की रीचे सरसो के तेल का दीपक जलाना सुब होता है, इसे रुके हुए कार्यों को गती मिलती है, नमबर दीन, वैसाग पुर्मा के दिन पूजा के दोरान चांदी के सिक्के का उपियोग करें, यह उपाए अथिक कारगर हैं, कुडली मे चंद्रमा की इस्तिती मजबूत करने के लिए चांदी का इस्तिमाल करें, नमबर चार, इस दिन एकांची नारिय लाकर घर के धन इस्थान पर रख दे, माना जाता है कि इससे दर्यता दूर होती है, और धन आगमन होता है, नमबर पांच, यदि किसी जातक की कुंडली में सनी दोस है, तो पिपल के पेण की पूजा करनी चाहिए, जिससे सनी दोस का परभाव कम हो जाता है, नमबर च्छे, इस दिन चंद देव के दर्सन जरूर करने चाहिए, बुद्पूर्मा के दिन भगवान विशुर और चंद देव की उपासना करने से आर्थिक तंगी होती है, इस दिन दान करने से पुन फुलो की प्राप्ति होती है, तो दोस्तों आशी जानकारी आपको कैसी लगी है, कॉमेंट के माद हम से जोरू बताइएगा, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक किजेगा, शेयर किजेगा, अगर न्यू है, तो मैं चैनल को स किजेगा, शेयर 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 किजेगा, श